स्टीवर्म सॉलेशन चेप्टर 29 एलेक्ट्रिक फिल्ड पोटेंशल क्वेस्ट निमर्ट 30 अपार्टिकल एविंग चार्ज 2 इंट्रेंट की पावर माइनस 6 कुलम और मास 100 ग्राम इस प्लेसे बॉटम ऑफ स्मूथ इंकलेंट प्लेंट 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 आपन एक्स दिस्टेंस के उपर रखते हैं तो एक्स की वेल्यू क्या होगी वह फाइंट करना है और यहां पर दोनों पार्टिकल सेम है यानि मास दोनों का सेम 100 ग्राम है चार्ज दोनों का 20 इंट्रेंट पर माइनस 6 है और एंगल ऑफ इंकलिनेशन 30 डिग्री है यहां प इसको आगे लेके आएगा कौन सा mg sin theta ओके अब इस mg sin theta क्या कर रहे है आगे लेके आ रहे है तो इस आगे आने से रोकना है तो यह electrostatic फैल्प करेगा electrostatic दोनों का चार्ज सेम है तो repulsion force लेगा कितना लेगा यह Fe यह अपना electrostatic force लेगा जब electrostatic force किसके equal हो जाए mg sin theta के equal हो जाए तो यह rest में रहेगा अब electricity value put कर तो कितना होना है electricity कितना होता है k q square upon x square is equal to mg sin theta यहनी x कितना आ जाएगा x आ जाएगा अपना x is equal to k q square upon mg sin theta यह x square की value आ रहे है तो value put कर देते है 9 into 10 की power 9 तो अपना k है q कितना है 4 into 10 की power minus 12 मैंने square कर दिया है m कितना है 100 gram यहनी 0.1 kg और g है 9.8 और sin theta होता है अपना 1 by 2 यहनी 0.5 इसको solve करते है तो अपना x square आएगा x square कितना आएगा 2.710 into 10 की power minus sorry कुछ गलर कर रहे है x square आएगा अपना sorry x square 2. sorry 2 नहीं आएगा 7.346 into 10 की power minus 2 आएगा यह अपना x square आएगा तो इसका root करेंगे तो क्या आएगा अब आएगा 7 का root करेंगे आएगा 2.71 और minus 2 का root क्या आएगा minus 1 10 की power minus 1 यहनी आएगा 0.271 meter यहनी अगर centimeter में बोलेंगे तो यह आएगा 27.1 centimeter x कितना होना चाहिए यह कितना distance के उपर होना चाहिए 27.1 centimeter के उपर होगा तो यह rest में रहेगा